हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो पे आपको यहाँ पर बताने वाले हैं Class 10th का एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपका होने वाला है प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो इसके बारे में हम, हम लोग पूरा अच्छे तरीके से समझेंगे, पूरा एक्सप्लेन तरीके से, यानी कि प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या है, कैसे बनता है, और हाँ साथ ही बोर्ड एग्जाम में इसका उपयोग भी पूछा जाता है। ठीक है, तो अच्छे तरीके से यहाँ पर पूरा इसका मतलब पूरा समाप्त हम करने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले जो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है इसका रासायनिक नाम क्या होता है, ये भी बोर्ड एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन बनता है आपका। तो यहाँ पर देखिए जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है इसका रासायनिक नाम जो हो जाएगा वो होगा आपका कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। ठीक है, तो ये क्या है, इसका रासायनिक नाम है। अब आते हैं इसका अणुसूत्र। अणुसूत्र काफी इंपॉर्टेंट है, तो सूत्र इसका होता है C A S O four into half H two O, अथवा इसी को आप यहां पर इस प्रकार से भी लिखा आ सकता है सी ए एस ओ फोर का whole twice into H two O. तो ये आपको क्या करना है, इस सूत्र को अच्छे तरीके से याद कर लेना है। बोर्ड एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में हमेशा ये क्वेश्चन बनता है, और अब आपको पता है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन 20 नंबर के आते हैं, तो इसमें तो अब और भी बनने वाला है। चलिए, बनाने की विधि क्या होती है, कैसे बनता है, तो देखिए इसमें जो है बनाने की विधि क्या होती है, इसमें आपका C A S O four into H two O जो होता है, इसमें इसको क्या करते हैं तीन सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर, इसका टेम्परेचर कितना रहेगा तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर गर्म करने पर जल का अणु अलग हो जाता है, जिसका जल अणु है, ठीक है, अलग हो जाता है तथा प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त हो जाता है। इसकी रिएक्शन देखिए यहां पर समझिए थोड़ा सा, आपके सामने है C A S O four into two H two O. अब इसमें कहा गया है कि इसको तीन सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर गर्म करना है, तो यहां पर देख सकते हैं एरो में दिया गया है तीन सौ तिहत्तर, और इसको क्या करना है, इस पर टेम्परेचर पर इसको गर्म कर देना। जब आप इसको गर्म करते हैं तो यहां पर कह रहा है कि जल के अणु इसमें क्या होते हैं, अलग हो जाते हैं। तो इसमें बनता है पहले प्लास्टर ऑफ पेरिस यानी सी ए एस ओ फोर का whole twice into H two O, या इसी में कर सकते हैं हाफ एच टू ओ, लेकिन रिएक्शन को बैलेंस फिर करना पड़ेगा, तो इसके लिए आपको इतना ही करना है। और यहाँ पर क्या बनेगा, तो जल के अणु यानी कि थ्री एच टू ओ, ये जल के अणु आपके अलग हो गए, और यही आपका होता है क्या, प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो ये बन गया प्लास्टर ऑफ पेरिस। और फिर आपको क्या करना, इसका जो बोर्ड एग्जाम में आता है उपयोग, उपयोग पूछा जाता है कि इसको कहां कहां पर उपयोग में लाया जाता है। तो देखिए इसका उपयोग समझिए, प्लास्टर ऑफ पेरिस एक सफेद चूर्ण होता है, ठीक है, जैसे आप लोग यहां पर अभी चलिए जानते हैं, अभी आपको मैं बताऊंगा। इसमें क्या होता है, जो जल में मिलाने पर यह मिश्रण जो है सूखने पर एकदम मतलब कठोर हो जाता है, जिसे जिप्सम बोलते हैं। जैसे किसी व्यक्ति का कोई जो है अंग जो है टूट जाता है तो उसमें आप दे, देखते होंगे जो उसमें प्लास्टर चढ़ा रहता है, तो उसमें आपका जो व्हाइट चूने की तरह जो पदार्थ होता है बिल्कुल हार्ड हो जाता है, वही आपका होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस।
तो यहाँ पर यही कि जो कठोर हो जाता है उसे जिप्सम बोलते हैं, और इस कारण यह टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है काम में आता है, ठीक है। तो यहाँ पर यह भी एक इसका उपयोग है कि इसको मतलब जिस आकार में ढाल दिया जाता है वो आ, आ, आपका उसी आकार में रहता है, मतलब वो आ, बहुत ही हार्ड होता है, ठीक है, कठोर होता है, इस कारण इसका जो है टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए उपयोग में लाया जाता है। दूसरा इसका उपयोग क्या होता है, खिलौना बनाने में, ठीक है। जैसे मैंने बताया कि हार्ड होता है तो इसको जिस आकार में ढाल दिया जाएगा वैसा ही रहेगा। और मूर्तियां बनाने में इस प्रकार का दूसरा उपयोग हो गया। अगला इसका उपयोग है मकान के कमरों के अंदरूनी छतों पर डिजाइन बनाने में, ठीक है। यहाँ पर ये डिजाइन बनाने में भी आता है क्योंकि हार्ड होता है, जिस आकार में मैंने बताया कि कर देंगे वैसा ही रहेगा, तो इस कारण इसका डिजाइन बनाने में भी उपयोग किया जाता है, ठीक है। और इसे यहाँ पर इस प्रकार से कह सकते हैं, आम भाषा में इसको पीओपी भी कहा जाता है, ठीक है। तो आपने देखा होगा घरों में ये सब चीज़ें उपयोग में आती हैं मकान में। तो इस प्रकार से ये होता है पूरा प्लास्टर ऑफ पेरिस, तीन उपयोग हो गए, इसका फॉर्मूला हो गया, रासायनिक नाम हो गया। तो आज के इस वीडियो में ये टॉपिक आपका बिल्कुल क्लियर हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।